नमस्कार, जय हिंद। सभी साथियों का स्वागत YouTube channel Kuchaman online classes पर। प्यारे मित्रों, अगर आप ptet या bstc 2024 की तैयारी में लगे हुए हैं तो आपके लिए बेहतरीन लगभग 20 से 30 मॉडल पेपर यहां पर करवाए जाएंगे प्रत्येक विषय के, जिसमें आज पहला मॉडल पेपर लेकर आए हैं, वो लेकर आए हैं हिंदी का। दोस्तों हिंदी से जुड़े हुए पूरे 50 क्वेश्चन रहेंगे, थोड़ा सा समझ लीजिए और फिर आगे बढ़िए। दोस्तों अगर मैं हिंदी की बात करता हूं तो हिंदी के आपके 50 क्वेश्चन आएंगे अगर आपने हिंदी लिया है, और अगर आपने अंग्रेजी लिया है तो अंग्रेजी के भी 50 क्वेश्चन आने वाले हैं, लेकिन मेरे को पता है लगभग साथी है वो हिंदी लेंगे। और 50 जो क्वेश्चन आएंगे ये प्रत्येक क्वेश्चन 3 अंक का रहेगा, मतलब 150 अंक का ये मैटर है। और हमारा टारगेट क्या है कि इस बार 150 के 150 अंक आप इस भर्ती में लेकर आए दोस्तों। और जिस कॉलेज की आस में, जिस नजदीक कॉलेज की आस में आप बैठे हैं वो कॉलेज आप प्राप्त करें दोस्तों। तो ptet और bstc पहले बता दूं दोनों का सेम सिलेबस रहता है हिंदी का। दूसरी बात, समान पेपर आता है, कोई बड़ा परिवर्तन इन पेपरों के अंदर देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। इसलिए जो भी साथी ptet या bstc किसी की भी तैयारी कर रहा है, इस मॉडल पेपर को और आने वाले मॉडल पेपरों को ध्यान से अटेंड करें। पहला काम रहेगा आपका लाइक करने का, दूसरा काम रहेगा शेयर करने का, और तीसरा काम है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करने का, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। पूरे 50 क्वेश्चन है और ये मानकर चलिए कि अगर ये जो यहां पर मैटर आ रहा है इसको आप अटेंड करते गए तो पेपर आपका यहीं से छपने वाला है और एक एक चीज को आप तैयार कर लेंगे। पहला क्वेश्चन है, पूर्व में प्रेषित पत्र की याद दिलाने के लिए भेजा जाने वाला पत्र कहलाता है। पूर्व में जो पत्र भेजा गया है उसकी याद दिलाने के लिए जो पत्र भेजा जाता है, परिपत्र, अनुस्मारक, निविदा या प्रार्थना पत्र, क्या कहलाता है दोस्तों? वैसे हर एक क्वेश्चन आपकी एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है और ध्यान से देते हुए आगे बढ़ना है। पूर्व में प्रेषित पत्र की याद दिलाने के लिए भेजा जाने वाला पत्र क्या कहलाता है? अनुस्मारक कहलाता है। क्या सही है क्या ये? एक बार बता दो, सही है क्या? अनुस्मारक कहलाता है या नहीं कहलाता है? सही है दोस्तों, अनुस्मारक ही कहलाता है। नेक्स्ट, कि सब में सु उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, सुख, सुलेख, सुकीर्ति, सुशांत। यहां पर उपसर्ग की बात कर रहे हैं, उपसर्ग।
उपसर्ग जो कोई शब्द है उसके आगे लगते हैं, यहां पर लगेंगे, और जो ये शब्द है इसके अर्थ को थोड़ा सा परिवर्तित कर देंगे और बहुत बार पूरा ही पूरा ही परिवर्तित कर देते हैं दोस्तों। समझ गए यहां से? तो बताइए यहां पे बात कर रहे हैं सु, देखिए सुख, अगर सु को अलग कर लिया तो ख, कोई शब्द ही नहीं बचता है, तो ऑप्शन ए सही रहेगा। यहां पर देखिए सु प्लस लेख, सु प्लस कीर्ति, सु प्लस शांत, समझ गए। नेक्स्ट, अब देखिए एक बेहतरीन आप सभी के लिए न्यूज। अगर आप bstc 2024 जिसे हम डीएलएड बोलते हैं, अगर आप ptet 2024 Rajasthan pre teacher eligibility test, इनमें से किसी की भी तैयारी आज कर रहे हैं और हमारे साथ जुड़कर live classes, MCQs, model paper, PDF, जो क्लास नोट्स होते हैं जो यहां पर पढ़ाए जाते हैं वो प्राप्त करना चाहते हैं, तो समय है आपके पास। आज ही जो लिंक में ऐप दी हुई है, ऐप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस डिस्क्रिप्शन में जाकर ऐप को डाउनलोड करके आज ही इन कोर्सेज को प्राप्त कर लो। जिसकी तैयारी कर रहे हैं उस कोर्स को आप परचेज कर लो, और 50% का दोनों में वर्तमान में डिस्काउंट भी चल रहा है, तो उसका सुनहरा जो मौका है उसका फायदा उठा लो दोस्तों। समझ गए? इनमें मिलेगा क्या? लाइव क्लास, ई नोट्स, एमसीक्यूज और लगभग 50 प्लस मॉडल पेपर आपको यहां पर दिए जाएंगे दोस्तों। समझ गए? अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, हिंदी में ओ स्वर को माना जाता है, जो ओ होता है इसको क्या कहते हैं? संवृत, अर्ध विवृत, अर्ध संवृत या विवृत। जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए ओ को क्या माना जाता है। इंपॉर्टेंट, ओ को क्या माना जाता है? इसको माना जाता है अर्ध विवृत। अब इसके अंदर एक तो ओ आ गया, एक ए आ गया, एक आई आ गया और एक ए आ गया, ओ, ये चार आते हैं इसके अंदर। समझ गए आप? इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे चलिए नेक्स्ट में, कौन सा शब्द युग्म अर्थ की दृष्टि से अशुद्ध है, गलत है? अर्क सूर्य, अंबुज कंबल, अंबुद बादल, अवधि समय सीमा। कौन सा शब्द युग्म अर्थ की दृष्टि से अशुद्ध यानी कि गलत है, वो आपसे पूछा गया है। आप भी अपना उत्तर है वो कमेंट करिए, कमेंट में लाइन लग जानी चाहिए आपकी, और शेयर कर दो। देखिए आप शेयर करोगे क्योंकि आप नए नए स्टूडेंट हैं और जो भी नए साथी है आपके वो पहली बार यूट्यूब के माध्यम से तैयारी में लगेंगे, तो शेयर करो और उनके पास भेज दो कि यहाँ पर मॉडल पेपर चल रहे हैं, यहाँ पर जो ऐप है उसका लिंक भेज दो उनके पास कि यहाँ पर तैयारी भी करवाई जा रही है, आप कोर्स लेकर भी तैयारी कर सकते हो। तो देखते हैं कौन कौन सपोर्ट, जो जो सपोर्ट दर्शा रहे हैं ना वो कमेंट करके भी बताते रहे।
अर्क का सूर्य होता है, अंबुज का कंबल, अंबुद का बादल, अवधि जो समय सीमा दिया है ना, ये किसका है? इस अवधि का है, इसका अर्थ है ये। जबकि अवधि होती है ना, अवध में रहने वाला या अवध का शासक, अवध में रहने वाला। आगे चलिए नेक्स्ट में, अनाधिकार शब्द में कौन सी संधि है? बहुत अच्छा और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पीटीटी 2021 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन। अनाधिकार शब्द में कौन सी संधि है? पीटीटी 2021 में आया था। पहली बात देखिए, अलग कीजिए, अन प्लस अधिकार, दीर्घ संधि बन रही है, ए प्लस ए दीर्घ संधि बन रही है, मतलब स्वर संधि हो गई। अब बहुत जगह क्या करते हैं, कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन देते हैं अनधिकार। बता दो इसमें कौन सी संधि है? अन प्लस अधिकार, मतलब अन प्लस अधिकार यानी कि न के बाद ए, मतलब व्यंजन संधि हो गई यहां पे। तो ये दो प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, समझ गए। दूसरी बात, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है अनाधिकार। अनाधिकार का एक बार विलोम भी पूछ लिया था, विलोम, और इसका विलोम होगा अधिकार। इसके अलावा आपको पूछ ले कि अनाधिकार है, इसका सही शुद्ध, तो शुद्ध होगा अनधिकार। चल गए, आगे चलिए नेक्स्ट में है, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? सन्यासी, सन्यासी, सन्यासी या सन्यासी। चार शब्द ये हैं, इनमें से एक ही ऐसा शब्द है जो शुद्ध है, वो आपको बताना है। जो शुद्ध है वो आपको बताना है कि हम सन्यासी को हिंदी में किस प्रकार लिखते हैं जो शुद्ध होता है दोस्तों। तो कमेंट करके बता दो, सभी चार ऑप्शन आपके सामने हैं और सही जो ऑप्शन रहने वाला है आपका वो रहने वाला है सन्यासी। समझ गए? चलिए नेक्स्ट में, इनमें से कौन सा अर्थ चपला का अर्थ नहीं है? चपला का बिजली, लक्ष्मी, जीव या जमीन। चपला का अर्थ कौन सा नहीं है वो आपको यहां पर बताना है। पर्यायवाची पढ़े होंगे, पर्यायवाची पढ़े हैं तो ये चीजें आपको आती होगी दोस्तों। बिजली है, लक्ष्मी है, जीव है, लेकिन जमीन नहीं है, धरती का है ये तो, समझ गए, भूधरा। आगे चलिए नेक्स्ट, या अंत वाली स्त्रीलिंग संज्ञा संज्ञाओं में अंतिम में जो या है ना, या या को अगर यहां करने से क्या होता है? विलोम बन जाता है, बहुवचन बन जाता है, पर्यायवाची बन जाता है या एक वचन बन जाता है।
जो भी स्त्रीलिंग शब्द होते हैं जिनमें अंत में ईया लगा हुआ होता है उनके अंदर यहाँ कर दिया तो क्या होगा? बहुवचन का रूप ले लेगा। तो ऑप्शन बी यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद है जो सही दिया गया है वो आपको बताना है। अनु प्लस इक्षा अन्वीक्षा, अनु प्लस अन्वेषण, अनु प्लस आक्षण अन्वीक्षण, अनु प्लस इसी अन्वेषी। बता दो जो शुद्ध है उसके बारे में ही आपको यहां पर चर्चा करनी है दोस्तों। तो देखिए पहला अनु प्लस इक्षा, उ के बाद में ई आ रहा है, उ के बाद में ई आ रहा है तो बन क्या जाएगा? देखिए यहां पर क्या बचा? अन बचा, उ प्लस ई मिलेंगे तो बन जाएगा वी, और ये बचा हुआ है तो शाह, इसको मिलाइए बन गया ना अन्वीक्षा। मतलब ये संधि कौन सी हो रही है? यण। कौन सी संधि हो रही है? यण स्वर संधि दोस्तों। तो ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है जो एक कंप्लीट जाति का बोध कराए। जैसे मैं नाम लेता हूं मानव, तो एक मानव पूरी जाति का बोध करा रहा है। मैं नाम ले लूं पेड़, एक पेड़ पूरी जाति का बोध करा रहा है। मैं नाम ले लूं घर, घर पूरी जाति का बोध करा रहा है। तो इनमें से रामायण, नीलगिरी, पर्वत, सहायता, जहां पर जाति का बोध कराए, एक कंप्लीट जाति का बोध कराता है, वो है आपका पर्वत। पर्वत किसी का नाम तो नहीं दिया, पूरे पर्वतों की जो जाति है उसका बोध करा रहा है दोस्तों। नेक्स्ट, कंकन किंकनी नुपुर धुनी सुनी में कौन सा रस है? वात्सल्य है, श्रृंगार है, वीर है या अद्भुत है? जल्दी से कमेंट करो। कंकन किंकनी नुपुर धुनी सुनी में कौन सा रस है? अच्छा सा इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से कमेंट करके बताओ कौन सा रस इसके अंदर है दोस्तों। तो यहां पे है श्रृंगार रस दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस वर्ष का समय को अंकित करता सार्थक शब्द, दस वर्ष के समय को क्या कहते हैं? कमेंट करके बता दीजिए। दस वर्ष का समय को अंकित करता हुआ सार्थक शब्द। और जो भी साथी हमारे साथ जुड़कर तैयारी करना चाहते हैं ऐप के माध्यम से, किसी भी प्रकार का कोई डाउट है, कोई जानकारी लेनी है, तो स्क्रीन पे आपको देखिए नंबर चलते हुए दिखाई दे रहे हैं ना, ये नंबर मेरे अंगुली के नीचे, इन नंबर पर आप संपर्क करके मेरे से जानकारी ले सकते हैं। तो 10 वर्ष के समय को अंकित करता दशक, कौन? दशक दोस्तों। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से उत्क्षिप्त मूर्धन्य व्यंजन कौन सा है? और ऐसा क्वेश्चन है जो बार बार एग्जामों में पूछा जाता है, उत्क्षिप्त मूर्धन्य व्यंजन कौन सा है? दो व्यंजन होते हैं उत्क्षिप्त मूर्धन्य, उत्क्षिप्त मूर्धन्य दो व्यंजन होते हैं। तो ऑप्शन देखिए यहां पे आपका डी सही है, डी ऑप्शन ड है सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है, अलंकार बता दो कौन सा है? तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है, तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है, तीन तीन बेर बेर खाती खाती, मतलब यमक अलंकार है। सर ये कैसे बता दिया? तो देखिए जब आप ऐप पर आकर हमारी क्लासें लोगे ना तब आपको पता चलेगा कि सर रियल में ट्रिके काम करती है हिंदी में, वो याद हो जाएगी आपको। नेक्स्ट, होता किसे कहते हैं? होनार व्यक्ति को, हेमाग्नि को, यज्ञ में आहुति देने वाले को, या परम हितैषी व्यक्ति को? होता किसे कहा जाता है? होता, होता कहा जाता है यज्ञ में आहुति देने वाले को। किसमें? यज्ञ में आहुति देने वाला होता। तो ऑप्शन सी सही रहेगा। नेक्स्ट, कौन से युग्म शब्द का अर्थ भेद सही नहीं है? अनल अनिल आग वायु, तप ताप तपस्या गर्मी, दसन दसन, दसन और दसन का देखिए दांत और छुड़ाना, तड़ाग तड़ाग शीघ्र तालाब। तो देखिए अनल का आग, अनिल का वायु, तप का तपस्या, ताप का गर्मी, दसन का दांत सही है, लेकिन दसन का छुड़ाना नहीं होता है, नाश होता है। क्या होता है? नाश। और तड़ाग का शीघ्र और तड़ाग है तालाब। तो ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है? लाघव पराभव, वियोग संयोग, विज्ञ अज्ञ, विधि निषेध। पूछा क्या है कि कौन सा विलोम युग्म है जो आपका सही नहीं है? जल्दी से कमेंट करके बता दो यहां पे। अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए लाघव का विलोम होता है गौरव, पराभव का विलोम होता है पराभव विभव, तो आपस में दोनों ही गलत है, ऑप्शन ए है जो यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, कपोत का पर्यायवाची नहीं है, हारित, परेवा, महाग्रीव या पारावत। कपोत का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? हारित है, परेवा है, महाग्रीव नहीं है, क्योंकि ये किसका है? ऊंट का है, और पारावत भी है, तो ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, हरि का समानार्थी सा नहीं है, विष्णु, बंदर, मेघ या घोड़ा। हरि का समानार्थी कौन सा नहीं है आपको बताना है। अच्छा सा क्वेश्चन आपके सामने आया है, हरि का समानार्थी आपको बताना है दोस्तों, बता दो जल्दी से। विष्णु है, बंदर है, मेघ नहीं है। मेघ किसका है? वारिष्ठ का समानार्थी है, वारिष्ठ का, और घोड़ा भी है, तो सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, सुमन और सुवन शब्द का अर्थ है पुष्प अनुमान, पुष्प सूर्य, पुष्प जंगल, पुष्प सुगंधित। सुमन और सुवन शब्द का अर्थ क्या है? क्लास कैसी लग रही है? देखिए लाइक वाला बटन दबाइए एक बार, फिर पता चलेगा कि आपको क्लास कैसी लग रही है। लाइक वाला बटन। सुमन, सुमन मतलब पुष्प, सुमन मतलब पुष्प, और सुवन मतलब सूर्य। ये बहुत बार एग्जामों में भी आया है, और बी ऑप्शन जो आया आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि सघोष महाप्राण है? सघोष महाप्राण ध्वनि कौन सी है वो आपको यहां पर बतानी है। सघोष, सघोष में कौन से आते हैं? तीसरा, चौथा, पांचवा और अंतस्थ। महाप्राण में कौन से वर्ण आते हैं? दूसरा, चौथा और उष्म। अब देखिए ग तीसरा है, यानी कि सघोष तो है लेकिन महाप्राण नहीं है। द चौथा है, चौथा है दोस्तों, सघोष में आ गया, और यहां पर महाप्राण में भी आ गया। ब सघोष भी है और यह भी है, यहां आपका जो महाप्राण भी है। ब दूसरा भी है लेकिन वहां पे नहीं है, यानी महाप्राण है। तो यहां पे ये दोनों है ना, ये किसमें आएंगे आपके? ये प्लस अंक वाला था, ये आया था शायद 2018 या 2019 के अंदर क्वेश्चन आया था ये एग्जाम में, पीटीटी में, समझ गए। नेक्स्ट में चलो, निम्नलिखित में से अशुद्ध, अशुद्ध जो शब्द है ना वो बताना आपको। अंत्याक्षरी, अंतर्ध्यान, अभिमान, अभिराम।
चार जो ऑप्शन है आपके सामने है, इनमें से जो अशुद्ध है वो बताना है। अंत्याक्षरी एकदम सही है, अंतर्धान एकदम गलत है। अंतर्धान को जब भी हम लिखेंगे तो अंतर्धान इस प्रकार लिखा जाता है, ये हिंदी का शुद्ध है दोस्तों, तो ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। ज्ञापन में गलत कथन कौन सा है? अन्य पुरुष में लिखा जाता है, संबोधन व अभिवादन होता है, अंत में प्रशंसा वाक्य नहीं होता है, प्रेषिती का नाम वह पता पत्र के नीचे बाईं ओर लिखा होता है। कौन सा गलत कथन, यानी कौन सा कथन है जो ज्ञापन के अंदर नहीं होता है, बता दो। तो प्यारे मित्रों, ज्ञापन, ज्ञापन के अंदर ना तो संबोधन होता है और ना ही अभिवादन होता है। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट, उपत्यका का अर्थ है जिसने अपना ऋण चुका दिया हो, पर्वत के नीचे तलहटी की भूमि, पर्वत के ऊपर की समतल भूमि या बंजर भूमि। उपत्यका का अर्थ क्या होता है, जल्दी से बता दो। जिसने अपना ऋण चुका दिया उसे तो उऋण कहते हैं वन वर्ड में। पर्वत के नीचे की तलहटी की भूमि कहलाती है उपत्यका, और पर्वत के नीचे की भूमि अधित्यका। और बंजर तो सब जानते हो क्योंकि हम रेगिस्तान के इलाके से ही रहते हैं। राजस्थान में लगभग आधा से ज्यादा तो रेगिस्तान ही है, तो बंजर भूमि जहां पर कुछ ना उगे। अगला क्वेश्चन, श्वास वायु के आधार पर वर्णों के कौन से भेद होते हैं? श्वास वायु के आधार पर वर्णों के भेद कौन से होते हैं? अल्पप्राण महाप्राण होते हैं, सैगोस एगोस होते हैं, परकंपित उत्क्षिप्त होते हैं, स्पर्श या उष्म होते हैं। बहुत अच्छा सा क्वेश्चन आया आपके लिए, बताओ कमेंट करके। थोड़ा समय लग सकता है लेकिन तैयारी एक नंबर की रहनी है हमारे और सही रहेगा। श्वास वायु, श्वास वायु के आधार पर अल्प प्राण और महाप्राण होते हैं, तो ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट, अपवाद तो सभी जगह होते हैं, इस अर्थ को व्यक्त करने वाली लोकोक्ति कौन सी है? अपवाद तो सभी जगह होते हैं, इस अर्थ को व्यक्त करने वाली लोकोक्ति। खगी जाने खग की भाषा, घर खीर तो बाहर खीर, काबुल में क्या गधे नहीं होते, ऊंट की चोरी और झुके झुके। अपवाद यानी कि काबुल में क्या गधे नहीं होते, मतलब अपवाद हर जगह होते हैं। सी ऑप्शन सही रहेगा। प्रत्यक्ष का विलोम सीधा, तिर्यक, उदर्व या परोक्ष। फटाफट बता दो, फटाफट बता दो इसका उत्तर। प्रत्यक्ष का विलोम क्या होता है?
क्लास कैसी लग रही है? देखो कमेंट जरूर करो, हमें पता चलेगा कि कमेंट के बाद कि आपको क्लास कैसी लगी, हमने समय अधिक लिया या हमने समय कम में क्लास पूरी कर दी, विस्तृत व्याख्या की या नहीं की। जो चीज आप कमेंट में बताओगे तो ही हमें पता चलेगा, तो कमेंट करके बता दो, डाउट रहता वो भी कमेंट करो। परोक्ष, प्रत्यक्ष का विलोम होता है परोक्ष। क्या होता है? परोक्ष। अगला क्वेश्चन, प्रत्यय के योग से बना शब्द है कुरूप, पर्यावरण, प्रवाह, गर्मी। प्रत्यय किसे कहते हैं रे प्रत्यय साथियों? यह शब्द है और शब्द के बाद में लगते हैं यहां पे, और अर्थ को क्या करते हैं? बदल देते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं। अर्थ को बदल देते हैं। कुरूप उपसर्ग लगा हुआ है, परि प्लस आवरण उपसर्ग लगा हुआ है, प्र प्लस वाप उपसर्ग लगा हुआ है, गर्म तो डी गर्मी के अंदर लगी हुई है, ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। अगले क्वेश्चन, व्यंजन संधि वाले शब्द को पहचानिए जहां पर व्यंजी व्यंजन है। विद्यालय, जगतगुरु, देवोत्थान, प्रौढ़। तो जैसे ही आप पहचानोगे, देखिए क्लासें आप लोगे ना, व्यंजन संधि, स्वर संधि आपको बहुत कठिन लगती है, लेकिन जब हमारी क्लासें आप ऐप के माध्यम से अटेंड करोगे, थ्योरी को एक बार पढ़ोगे, वो भी बहुत ही शॉर्ट के अंदर ऐसी थ्योरी पढ़ाई जाएगी ट्रिक के द्वारा, 20 मिनट में संधि आपके मुंह पर बोलेगी कि कैसा है उदाहरण दे तो सर संधि देखते ही उदाहरण बता देंगे, समझ गए। जहां पर एक मात्रा लगती है, जहां पर आधा अक्षर आता है, पढ़ा होगा ना ऐसी चीजें, तो वो चीजें पढ़ने का मौका मिलेगी। व्यंजन संधि पहले विद्या प्लस आले, विद्या प्लस आले, यहां पे तो स्वर संधि है साथियों। यहां पर देखिए जगत, ये लिखा हुआ जगत गुरु, इसका विग्रह करो, जगत प्लस गुरु, तय के बाद ग हो गई ना, तो ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट, निम्न में से देशज शब्द है पेन, सू, डोर, क्षेत्र। देशज शब्द कौन सा है यहां पर वो आपको बताना है। बता दो देशज शब्द, पेन नहीं है, सू नहीं है, डोर। डोर आपका क्या है? देशज है यहां पे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मानक है? मानक, श्रीमती, आद्र, सहस्त्र, पुण्य। मानक मतलब जो एकदम सही जिसको हम मानते हैं, मानकता उसको प्राप्त है।
समझ गए? और मानक शब्द है यहां पे सहस्तर। कौन सा है? सहस्तर। अगला क्वेश्चन, दो वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार होता है वो क्या कहलाता है? यह अगर आपको नहीं पता तो आपने ट्वेल्थ पास या ग्रेजुएशन कैसे कर ली, समझ में नहीं आता। लेकिन कोई बात आज भी नहीं पता तो आपको अब पता चलेगा जब हमारे साथ जुड़कर तैयारी करोगे। कह रहा क्या है, दो वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? संधि कहते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा संस्कृत उपसर्ग का उदाहरण नहीं है? यानी ऐसा जो संस्कृत का उदाहरण नहीं है, संस्कृत का उपसर्ग नहीं है, वो आपको बताना है। संस्कृत का जो उपसर्ग नहीं है वो आपको यहां पर बताना है। संस्कृत का उदाहरण अति है, अधि है, अन नहीं है, तो सी ऑप्शन अन हिंदी का है दोस्तों। आगे चलो, अपादान तत्पुरुष समास का उदाहरण मार्ग भ्रष्ट, राष्ट्र प्रेम, पुस्तक प्रेमी, धन प्राप्त। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने में, मतलब अपादान, अपादान में अलग होने का भावार्थ, अलग होने का मतलब बिछुड़ना, और बिछड़ किससे रहे हैं देखिए, मार्ग भ्रष्ट। अब देखो आपका मार्ग क्या है? शिक्षक बनना, लेकिन आप क्या कर रहे हो? मजे। तो अगर आप इस प्रकार पढ़ते हुए इस ओर बढ़ोगे तो है, लेकिन आप तो यहां से चले, आपने ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन की और PTT BSTC आई, और अगर आपने मार्ग इस ओर चुन लिया, यानी जो मार्ग जा रहा था उसको छोड़ दिया, तो ये सपना तो गया और ये सपना रह गया। कितने साल के लिए? जब तक कुछ पॉकेट मनी मिलती रहेगी तब तक तो ये मजे चलेंगे, बाद में ये मजे भी हो जाएंगे, आपके मार्ग मार्ग अलग हो गया, यानी कि जो रास्ता है उससे वो अलग हो गया है। तो मार्ग से भ्रष्ट, मार्ग से टूट गया, यहां पर है अपादान तत्पुरुष। आगे चलो, रिक्शा शब्द किस भाषा का शब्द है? बंगला, अंग्रेजी, अरबी, जापानी। रिक्शा किसका शब्द है? रिक्शा। तो जहां तक हमारी सोच है, जहां पर हमें जाकर काम करना है वहां तक जापानी भाषा का शब्द है रिक्शा। समझ गए? नेक्स्ट, बुद्धि का पर्याय नहीं है। मनीषा, प्रज्ञा, श्रद्धा, प्रतिभा। बुद्धि का पर्यायवाची कौन सा नहीं है वो आपको यहां पर बताना है कि सर यह तो बुद्धि का पर्यायवाची नहीं है।
बुद्धि का पर्यायवाची श्रद्धा नहीं है, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन, पढ़ो। रोगी से चला नहीं जाता है, वाच्य है भाव, कृति, क्रम, इनमें से कोई नहीं। जहां पर क्रिया, क्रिया नहीं है, क्रिया है ये क्रिया, जहां पर क्रिया प्रधानता की ओर हो, जहां पर क्रिया प्रधानता की ओर हो, रोगी से चला नहीं जाता, मतलब चला नहीं जाता है तो वहां पर भाववाच्य होगा, ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट, उसने खाना खाया होगा, कौन सा भूतकाल है? सामान्य, संदिग्ध, अपूर्ण या पूर्ण? उसने खाना खाया होगा, बता दो। सामान्य तो नहीं है, उसने खाना खाया है तो सामान्य हो जाता। उसने खाना खाया होगा, पता नहीं है खाया है नहीं है, अनुमान है, मतलब संदिग्ध है अभी वो, संदिग्ध भूतकाल है अभी वो। नेक्स्ट, पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है, अवधी नहीं है, बघेली नहीं है, खड़ी नहीं है, छत्तीसगढ़ी नहीं है। पूर्वी हिंदी में कौन सी बोली नहीं है बता दो? खड़ी पूर्वी में नहीं आती है, सी ऑप्शन सही रहेगा। शारंग व्यक्त नहीं करता, धनुष नहीं, बाण नहीं, हरिण नहीं, भौरा नहीं। शारंग क्या नहीं? बाण नहीं, बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, मार्ग में खाने का भोजन वाक्यांश के लिए एक शब्द है। मार्ग में खाने का भोजन जो वाक्यांश है इसके लिए एक शब्द क्या होगा? पाते, सात्विक, तामसी, राजसी। मार्ग में खाने का भोजन, इसके लिए एक शब्द क्या होगा बताओ साथियों, जल्दी से कमेंट करो, वेट मत करो, इंतजार मत करो, कमेंट करो। और देखो आज जिसने शेयर कर दिया ना, विश्वास रखो उसके पांच अंक तो आज प्लस हो गए, क्योंकि आपने सुना होगा सहायता करते रहो, अपना फल की इच्छा मत करो, अपना फल मिलता रहेगा। तो आप अपना कर्म करो, कर्म करने का मतलब पढ़ाई करो, पढ़ाई करने के साथ हमारा भी थोड़ा सा सपोर्ट करो और आगे शेयर करो। तो यहाँ पे मार्ग में खाने का भोजन पाते कहलाता है, ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट, स्वागत में संधि है यण, गुण, यादि या स्वर, बता दो, सिंपल सा है। वैसे ये तीनों उदाहरण भी जो है स्वर संधि के ही है, यानी स्वर संधि के ही तीनों प्रकार है। स्वागत में कौन सी संधि है आपसे पूछा गया है दोस्तों। तो पहली बात यहां पे बताओ स्वागत का विग्रह क्या होगा, तो लिख दूं पहले, पानी फिर पी लेंगे हम तो।
पहला दूसरा ही क्वेश्चन था रे इस प्रकार का हमारा। उसके बाद आ यण संधि बन गई। कौन सी है? यण संधि। नेक्स्ट, कवि कुलगुरु कालिदास ने मेघदूत की रचना की, विधेय कौन सा है इसमें? कवि कुलगुरु कालिदास ने मेघदूत की रचना की, तो कालिदास की रचना है मेघदूत। सीधा पूछ ले कि मेघदूत किन की रचना है? कालिदास की। तो इसमें पूछा क्या है? विधेय, और इसमें विधेय है मेघदूत की रचना। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट, शुद्ध वाक्य, वे नवरात्रा में उपवास करते हैं, मैं उसे सहायता देना चाहता हूं, कृपया एक गिलास पानी पिलाइए, कृपया उत्तर शीघ्र देने की कृपा करें। करो, जल्दी से कृपा करो, तुरंत शीघ्र उत्तर दे दो एक बार आप। शुद्ध वाक्य पहले वाला, वे नवरात्र में उपवास रखते हैं। नेक्स्ट, चंद्रचूड़ शब्द में समास है। चंद्रचूड़, चूड़ का मतलब सिर, चंद्र मतलब चंद्रमा, तो जिसके सिर पर चंद्रमा हो अर्थात शिव, भगवान शिव। तो यहां पे तो तीसरा अर्थ बताया जा रहा है, मतलब बहुव्रीहि समास है। नेक्स्ट, मैंने बहुत समझाया पर वह नहीं माना, क्या वाक्य में विशेषण है? गुणवाचक, संख्यावाचक, सार्वनामिक या परिमाणवाचक? मैंने उसको बहुत समझाया पर वह नहीं माना, कौन सा विशेषण काम कर रहा है यहां पे? कौन सा कर रहा है? परिमाणवाचक। नेक्स्ट, तरणी शब्द का अर्थ तो नौका है, तो तरणी का अर्थ होगा सूर्य, युवती, टापू या फंका। तरणी का अर्थ नौका है तो तरणी का क्या अर्थ होगा? तरणी, तरणी मतलब नौका, बड़ी ई की मात्रा है, और जब छोटी ई की मात्रा आ जाए तो उसका अर्थ है सूर्य। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट, अहिफेन शब्द का तद्भव, अफीम, फण, फाग, अंधा। अहिफेन तत्सम है, इसका तद्भव बना दो, तद्भव क्या होगा इसका? तो सही रहेगा ऑप्शन ए अफीम। क्या रहेगा? अफीम। नेक्स्ट, माता बालक को दूध पिलाती है, वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप प्रयुक्त हुआ है? प्रेरणार्थक, पूर्वकालिक, अपूर्ण या संयुक्त क्रिया?
माता बालक को दूध पिलाती है, वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है? माता बालक को दूध पिला रही है, प्रेरणा दे रही है कि बेटा डेली दूध पिया कर, मतलब प्रेरणार्थक क्रिया है यहां पे। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग बोधक है? नाखून, बो, होठ, सिर। जो भी साथी bstc 2024 और ptet 2024 तैयारी वाले हैं और जो हमारे साथ कोर्स प्राप्त करके कंप्लीट कोर्स, कोर्स में क्या मिलेगा? Live class, class notes, MCQs मतलब क्वेश्चन आंसर और 50 मॉडल टेस्ट, ये चीजें मिलेगी। ये मिलेगी कोर्स आपको ऐप पर, और ऐप कहाँ है? डिस्क्रिप्शन में। और सबसे बड़ी चीज, दोनों ही कोर्सों पर वर्तमान में 50% का डिस्काउंट चल रहा है। समझ गए? तो स्त्रीलिंग बोधक है यहाँ पे वो है बी ऑप्शन। अब सबसे पहले कमेंट करके बताओ 50 में से कितने सही हुए आपके, 50 में से कितने सही हुए? ये मॉडल पेपर आपको कैसा लगा और कौन-कौन साथी हमारे साथ आज जुड़ रहा है इस क्लास के माध्यम से, क्लास के बाद में, जल्दी से ये सभी चीजें कमेंट करके बता दो। और जिन साथियों ने अभी तक वीडियो को लाइक, एक आपका एक लाइक आता है ना, उससे हमारा हजार गुना मनोबल बढ़ता है, तो एक लाइक करो, कम से कम, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, 5 मित्रों तक शेयर करो जो साथी ptet bstc की तैयारी कर रहे हैं उनके पास। और जो भी नए मित्र आए हैं यहां तक, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो। कारण ये रहेगा क्योंकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत। बने रहिए हमारे साथ।